तो चलिए दोस्तों, आज बनाते हैं CornSyrup या ग्लूकोज सिरप जिसे कहते हैं। बहुत ही काम का है ये वीडियो, आप एंड तक देखिएगा, क्योंकि जो CornSyrup है ना, बहुत सी मिठाइयों में और केक में यूज़ किया जाता है। आगे मैं भी एक वीडियो डालूँगी जिसमें कि इसका यूज़ होगा, तो पहले आप ये देख लीजिएगा। और एक ही वीडियो में हम बनाएंगे दूसरी Piping Gel की भी वीडियो। ये देखिए, ये केक की डेकोरेशन के लिए या Mirror Cake होता है उसमें यूज़ किया जाता है। इसे भी मैंने CornSyrup से ही बनाया है। CornSyrup बनाने के लिए बहुत ही कम सामान चाहिए होता है, जैसे कि चीनी, पानी, नमक और नींबू। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि एक पैन के अंदर डाल देंगे एक कप चीनी का, और अब इसके अंदर हम डालेंगे, ये देखिए, आधा कप पानी का। नाप आप एक जैसा रखिएगा, जिस कप से चीनी ले रहे हैं उसी से पानी भी लीजिएगा। तो एक कप हमने डाला चीनी का और आधा कप डाला पानी का। अब इसमें देखिए एक पिंच डाल रहे हैं नमक का, बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालना है, हल्का सा इसको आप मिला लीजिए। और उसके बाद इसे हम रख देंगे गैस के ऊपर। अब लो फ्लेम पर इसे हम पकाएंगे, बिल्कुल लो फ्लेम होनी चाहिए दोस्तों, ये ज़रूरी है। तो ये देखिए चीनी जो है वो घुल गई है, हल्की सी रहती है। तो इस स्टेज पर आप डाल दीजिए इसमें नींबू का स्लाइस। ये देखिए दोनों साइड से मैंने इसको काटा है, तो दोनों साइड से आप भी काटिएगा, तभी इसका जो रस है ना दोनों साइड से मिल पाएगा। अब लगातार इसको आप हिलाते रहिए और लो फ्लेम पर पकाते रहिएगा। बस लो फ्लेम करनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर आप हाई फ्लेम कर देंगे तो हो सकता है कि आपका जो सिरप है ना उसका कलर चेंज हो जाए। तो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट इसका कलर रहना चाहिए। मार्केट में जो मिलता है वो भी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट कलर में होता है। जब भी आप लिक्विड ग्लूकोज़ बनाएं या ग्लूकोज सिरप बनाएं तो इसमें आप नींबू का रस मत यूज़ कीजिएगा। अगर नींबू का रस यूज़ करेंगे ना तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। तो इसमें स्लाइस ही डालना है, नींबू को काट कर ही डालना है और लगातार इसको चलाते रहना है लो फ्लेम पर। अब देखिए इसको चेक कैसे करें, तो चेक करने के लिए पानी के अंदर ये देखिए थोड़ी सी ड्रॉप्स डालिए और जैसा कि आपने देखा जैसे ड्रॉप्स डाल रहे हैं ये डिज़ोल्व हो रही है। तो अभी ये नहीं पका है, अभी इसे हम और पकाएंगे। और जब हम पानी में इसे डालेंगे ना तो ये इसका जेल बनना चाहिए, इकट्ठा जब हो जाए। अभी मैं बाद में आपको दिखाती हूँ चेक करके दोबारा से। तो ये देखिए इसमें बबल्स आ रहे हैं, इसका मतलब अब हमारा जो CornSyrup है वो तैयार होने वाला ही है। बस थोड़ा सा टाइम और लगेगा और फिर मैं आपको चेक कर कर दिखाती हूँ। और दोस्तों रेसिपी अच्छी लगे तो please like button को दबा दिया कीजिए और कमेंट भी किया कीजिए कि आपको कैसा लगा मेरा वीडियो। इससे थोड़ी सी हमें मोटिवेशन मिलती है।
इतनी मेहनत करते हैं तो प्लीज़ आप भी थोड़ा सा लाइक बटन को दबा दिया कीजिए। CornSyrup कई बार जो है ना मार्केट में नहीं मिलता है तो क्यों ना जब भी आपको चाहिए आप घर में बना लीजिए, उतनी ही क्वांटिटी बनाइए। मार्केट में तो आपको कम नहीं मिलेगा, एक डिब्बी तो पूरी खरीदनी पड़ेगी ना। तो इसे हम बना लेंगे और स्टोर कर कर रख लेंगे, क्योंकि आगे जो वीडियो आने वाला है ना उसमें हम CornSyrup ही यूज़ करेंगे। तो मैंने सोचा पहले अपने व्यूअर्स के लिए मैं CornSyrup की रेसिपी डाल देती हूँ। तो चलिए चेक कर लेते हैं फिर से। तो ये देखिए दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हो इसके अंदर जो जेल है बन रहा है, जैसे ही मैंने ड्रॉप्स डाली जेल बन गया, ये देखिए। तो इस तरह की जब कंसिस्टेंसी हो जाए ना, ये देखिए इस तरह का जेल जब बन जाए तो आप क्या कीजिए, गैस को कर दीजिए बंद। और बंद करने के बाद भी इसे आप थोड़ी देर हिलाते रहिएगा। और जो नींबू का स्लाइस है उसे अब हम निकाल लेंगे, तो इसे निकाल लेते हैं। और जब ये ठंडा हो जाएगा तो थोड़ा सा गाढ़ा अपने आप हो जाएगा। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए ठंडा होने के बाद काफ़ी गाढ़ा ये हो चुका है। और जब इसे हम स्टोर कर कर रखेंगे ना तो बिल्कुल जम जाएगा ये। मार्केट से जब हम खरीदते हैं ना तो वो भी बिल्कुल डिब्बे के अंदर सेट होता है और स्पून से जब निकालते हैं तो थोड़ी सी दिक्कत आती है, ये आपको नेक्स्ट वीडियो में पता चलेगा जब हम इसे यूज़ करेंगे। तो चलिए इसे डाल देते हैं कटोरी के अंदर और अब हम बनाते हैं Piping Gel. Piping Gel बनाने के लिए हम यहाँ दो चम्मच ले रहे हैं कॉर्नफ्लावर के और इसके अंदर डालेंगे आधा कप पानी का और इसे मिक्स कर लेंगे। जिस पैन के अंदर हमने CornSyrup बनाया था उसी के अंदर हम घोल को भी डाल देते हैं, नया बर्तन नहीं लगा रहे। और पैन के अंदर पहले से ही थोड़ा सा सिरप रहता है, तो अब इसमें हम सिर्फ एक चम्मच डालेंगे CornSyrup का। अगर आप नए पैन में बना रहे हैं फिर आप एक चम्मच की जगह दो चम्मच डालिएगा। और ये देखिए काफ़ी ये गाढ़ा हो गया है। अब इसके अंदर हम दो तीन ड्रॉप्स डाल लेंगे फूड कलर की। आपके पास जो भी फूड कलर हो या जो आपको पसंद हो आप अपने हिसाब से डालिएगा। और मैं यहाँ रोज़ कलर यूज़ कर रही हूँ और कलर के अंदर ही रोज़ एसेंस डला हुआ है। आपके पास अगर अलग से एसेंस है तो आप वो यूज़ करिएगा, नहीं तो वो कंपलसरी भी नहीं है। तो गैस के ऊपर मैंने इसको रख दिया है और लो फ्लेम पर इसे हम पकाएँगे और लगातार चलाते रहना है। तो ये देखिए बहुत जल्दी ये तैयार हो जाता है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ा हो जाता है। अब इसे हम ठंडा होने देंगे। गैस बंद करने के बाद भी थोड़ी देर इसे आप चलाते रहिएगा। और जब भी आप केक बनाएं तो घर में ही बड़े आसानी के साथ Piping Gel बना सकते हो केक की डेकोरेशन के लिए।
तो दोस्तों, रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और लाइक बटन को दबाना ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं फिर प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो जल्दी ही मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए happy cooking.